आज मैं आपके लिए एक साउथ इंडियन रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे कहते हैं रसम। और ये चावल के साथ खाई जाती है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। एक बार आप इसे ज़रूर बनाएँ अपने घर में और बार बार आपका खाने का इसे दिल करेगा। ये जो रेसिपी है साउथ इंडिया में ज़्यादातर खाई जाती है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है कुकर और कुकर में डाला है पानी। पानी डालने के बाद मैंने इसमें डाले हैं दो से तीन टमाटर, फिर इसमें डाला है तुअर दाल। आधा कप तुअर दाल ली है मैंने और उसे धो लिया है तीन से चार बार और फिर इसमें डाल दी है। और फिर इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। और फिर इसे हम ढक के एक से दो सीटी लगाएँगे और जब सीटी आ जाए हमारी तब इसे हम खोल लेंगे। अब हमारी सीटी आ चुकी है। अब इसे हम पाँच मिनट ऐसे ही रखा रहने देंगे जिससे कि थोड़ा सा ठंडा हो जाए। हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसे हमने खोल लिया है। ये देखिए, ये इस तरह से बॉईल हो चुकी है। अब इसे हम रई की सहायता से या फिर आप पटेटो मैशर की सहायता से आलूओं को इसमें फोड़ लेंगे और दाल में थोड़ा सा रई को चला देंगे, घुमा देंगे, जिससे कि दाल हमारी घुट जाए। अरे एक इंपॉर्टेंट बात तो बताना ही भूल गई, अगर आप यूट्यूब चैनल पर नए हो और मेरी वीडियो देख रहे हो तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए भैया, जिससे कि मेरी नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेंगी और आप मेरी वीडियो को देख सकोगे। अब इसमें हम डालेंगे पानी। इसमें मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है और गैस पे कुकर रख दिया है। जब तक ये बॉईल हो रहा है पानी, तब तक हम क्या करते हैं, कुछ लहसुन की कलियाँ को कूट लेते हैं। ये मैंने कूट ली है लहसुन की कलियाँ। अब एक पैन लिया है। अब हम करेंगे मसाला तैयार, जो कि रसम में डाला जाएगा। इस मसाले को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है, उसमें थोड़ा सा Desi ghee डाला है और इसमें एक चम्मच चने की दाल, एक चम्मच धनिया और दो लाल मिर्च, थोड़े से करी लीफ और 10 से 15 काली मिर्च, कुछ मेथी के दाने, मेथी के दाने थोड़े से लें, ज़्यादा नहीं, और कुछ करी लीफ, और इन सभी को मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। ये हमारा भुन चुका है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और ठंडा होने के बाद इसे हम मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे। आप पे कश्मीरी लाल मिर्च साबुत है तो इसमें वो भी डाल सकते हो आप, मेरे पास है नहीं इसलिए मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर यूज़ किया है। एक टेबल स्पून इसमें मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये थोड़ा दरदरा पिसता है मसाला, ये सारा मसाला हमारा पिस गया है, इसे हम निकाल लेंगे। और फिर हमने वही पैन जिसमें मसाला भुना था लिया है, यहाँ मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है और थोड़ी सी मस्टर्ड सीड्स ली हैं, थोड़ी सी करी लीव्स और जो लहसुन कूटा था वो डाल दिया है इसमें, कुछ हरी मिर्च काट के डाल दी है और फिर मैंने इमली का पल्प निकाल के रखा था वो भी इसमें डाल दिया है। वन फोर्थ कप के करीब इमली का पल्प था और इसमें तीन टेबल स्पून के करीब मैंने रसम का मसाला डाल दिया है, अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। अब इसमें थोड़ा सा रसम का पानी डाल के इसे बॉईल करेंगे एक मिनट, फिर इस सारे मसाले को इसमें डाल देंगे रसम में और एक टेबल स्पून कश्मीरी मसाला और डाल देंगे। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, धनिया पत्ती से गार्निशिंग करके और चावल के ऊपर डाल के आप खाइए और दूसरों को खिलाइए और रसम का आनंद लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए।